बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में आपका शब्द भंडार या शब्द भेद पढ़ेंगे, है ना। आपको ये पता है ये शब्द भेद अर्थ के आधार पर है, है ना। सबसे पहले आपका इसमें पर्यायवाची शब्द, ठीक है, जो शब्द अर्थ की दृष्टि से समान होते हैं, मतलब जिनका अर्थ बिल्कुल समान होता है, वे क्या सम, क्या क्या कहलाते हैं आपके पर्यायवाची या समानार्थी शब्द कहलाते हैं, ठीक है। जैसे कि आपका हाथी, है ना, गज, हस्ती, मतंग, है ना, पर्वत का पहाड़, गिरि, शैल, ऐसे शरीर की काया, गात, देह, है ना, ईश्वर का आपका प्रभु, परमात्मा, भगवान आदि, है ना। तो वो शब्द जो अर्थ की दृष्टि से, जिनका मीनिंग की दृष्टि से समान होते हैं, मतलब जिनका मीनिंग सेम होता है, अर्थ की दृष्टि से समान होते हैं, पर्यायवाची या समानार्थी शब्द कहलाते हैं, ठीक है। आगे समझ में फिर आपका है विलोम शब्द, जो शब्द किसी शब्द के ठीक उल्टे अर्थ का बोध कराते हैं, वे शब्द जो दूसरे शब्द के ठीक उल्टे अर्थ का बोध कराते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, विलोम शब्द कहते हैं, है ना। जैसे आपका ग्रहण का त्याग, जय का पराजय, अमृत विष, है ना, ऊपर नीचे, ऐसे जो आस्तिक नास्तिक, ऐसे शब्द, है ना, वे शब्द जो क्या है दूसरे एक शब्द का, जो शब्द किसी शब्द के बिल्कुल उल्टे अर्थ का बोध कराते हैं। आगे समझ में फिर आपका है समश्रुति भिन्नार्थक शब्द, है ना, वाक्य अथवा वाक्य का वह अंश जिससे एक शब्द अथवा शीर्षक का के रूप में व्यक्त किया जाता है। वाक्य अथवा वाक्य का वह अंश जिससे एक शब्द अथवा शीर्षक के रूप में व्यक्त किया जाता है। वाक्यांशों के लिए एक शब्द कहलाता है, है ना। आगे समझ में वाक्यांशों के लिए एक शब्द कहलाता है। फिर आपका है इसमें अनेकार्थक शब्द, है ना। कुछ शब्दों के अर्थ एक से अधिक अर्थात भिन्न भिन्न होते हैं, उन्हें अनेकार्थक शब्द कहते हैं, ठीक है। कहते हैं कुछ शब्दों के अर्थ कैसे एक से अधिक अर्थात कुछ भिन्न भिन्न होते हैं, उन्हें अनेकार्थक शब्द कहते हैं। जैसे आपका घन लिया, है ना, घन, घन का अनेक से अधिक अर्थ होते हैं, बादल भी होती है, घटा भी बोलते हैं, है ना। वर, वर जो है आपका, इसको पति भी बोलते हैं, वर माने वरदान देना भी होता है, और दूल्हा, दूल्हे को भी वर कहते हैं, ठीक कहते हैं ना। फिर आपका समय, अवधि, अवसर, फुर्सत, है ना। समय को हम क्या कहें, अवधि भी बोल सकते हैं, समय, अवसर भी बोलते हैं और फुर्सत भी बोलते हैं, ठीक है। आपका इसी तरह से गुरु, बड़ा, शिक्षक, भारी, है ना। गुरु माने बड़ा भी होता है, गुरु माने शिक्षक भी होता है और गुरु माने भारी भी होता है। आगे समझ में, है ना। कुछ ऐसे शब्द क्या है ये, कुछ ऐसे शब्दों के अर्थ एक से अधिक होते हैं, एक इससे अधिक अर्थ वाले होते हैं, है ना, लेकिन अर्थात भिन्न भिन्न होते हैं, उनके अनेक शब्द कहते हैं, क्या कहते हैं उन्हें, अनेकार्थक शब्द कहते हैं, ठीक है। फिर आपका समान अर्थ प्रतीत होने वाले शब्द, है ना, ऐसे शब्द जो दिखने में एक जैसे अर्थ वाले प्रतीत होते हैं, ठीक है, एक जैसे अर्थ वाले प्रतीत होते हैं परंतु उनके अर्थ भिन्न भिन्न होते हैं, वे समानार्थी प्रतीत होने वाले शब्द कहे जाते हैं। जैसे आपका मैंने यहाँ पे लिखा है पुस्तक, मेरे पास बहुत सी पुस्तकें हैं, है ना। ग्रंथ, है ना, तो ये पुस्तक क्या है, मामूली जो किताबें होती है है ना, उनकी बात कर रहे हैं। ग्रंथ महाभारत एक विशाल ग्रंथ है, है ना। ग्रंथ में एक बड़ी जो विशाल बुक होती है किताब, उसे बोलते हैं विशाल ग्रंथ है। महाभारत एक विशाल ग्रंथ है। आगे सुनिए, पक्का, वह घर पक्का है, मतलब अच्छे पक्का ईंटों से बना हुआ है, है ना, पक्का घर है, मजबूत घर है, है ना। और पका वह आम पका है, मतलब पका हुआ फल है, है ना। आम पक्का और पक्का दोनों में अंतर है, है ना। पक्का मीन्स मजबूत, पक्का माने मजबूत, और पका हुआ माने जो पका हुआ आम है उसे बोला पका आम है, ठीक है। आप इस तरह से इन सभी आ, उसको पढ़ोगे आप शब्द आ, शब्द भेदों को और उनको याद करोगे। धन्यवाद।